आज मैं rajasthani thali में आपके साथ जोधपुरी खाना बनाना बताऊंगी। Jodhpur की मशहूर मशहूर व्यंजन मैंने इस थाली में बनाए हैं। आपको उम्मीद है बहुत पसंद आएंगे। घर में ज़रूर ट्राई करके देखिए। खाना जो होता है ना Jodhpur का, न सिर्फ स्वादिष्ट होता है, बन के बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और उसका स्वाद आप कभी नहीं भूलोगे। तो घर में इस लाजवाब टेस्टी खाने को, जो कि हेल्दी भी होता है, घर में ज़रूर बना के देखिए मेरे तरीके से। ये पूरी की पूरी Jodhpuri thali आपके लिए। चलिए आज हम गुलाब जामुन की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। गुलाब जामुन से बनती है ये सब्ज़ी, लेकिन ये मीठी नहीं होती और खाने में इतनी गज़ब स्वादिष्ट होती है कि इसके आगे मुझे आज तक मेरी लाइफ में कोई सब्ज़ी इतनी अच्छी नहीं लगी जो कि ढाबे की बनने वाली होती है। ये सब्ज़ी बिल्कुल ढाबे जैसी लगती है और ढाबों में ही ये बहुत पॉपुलर है Jodhpur में। चलिए सबसे पहले गुलाब जामुन बना लेते हैं। उसके लिए मैंने आधा कप खोया लिया है मावा ग्रेट करके, और आधा कप लिया है मैंने पनीर कद्दूकस करके। अब पनीर और मावे को ना हाथ से अच्छे से मथ लीजिए, बिल्कुल एक जैसा कर लीजिए, एक भी दाना नहीं होना चाहिए। अब तीन बड़े चम्मच इसमें मैदा के मिलाइए। मैदा डालने के बाद चुटकी भर बेकिंग पाउडर मैंने इसमें मिलाया है। अब बेकिंग पाउडर मिलाने के बाद अच्छे से सबको मिक्स कर लीजिए और एकदम नरम सा डो बना लीजिए। देखिए कोई भी दरार नहीं आनी चाहिए डो के अंदर, इतना आप उसको मथ लीजिए। अब डो के हमने बॉल्स बना लिए छोटे-छोटे से। ये देखिए जितना डो है उसे बराबर मात्रा में बॉल्स में डिवाइड कर दीजिए और ये जो बॉल्स है अच्छे से इन्हें गोल कर लीजिए और मध्यम आंच पे आपको इन्हें तलना है। तेल में डालने के बाद चम्मच नहीं लगाना है जब तक सुनहरा रंग ना आ जाए। देखिए सुनहरा रंग आने के बाद मैं इन्हें चम्मचों से हिला रही हूँ और ऐसे ही आपको गुलाब जामुन बनाने हैं। कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे, नहीं तो एक साइड से ज़्यादा सिक जाएंगे। देखिए गुलाब जामुन सब्ज़ी के लिए बिल्कुल रेडी हैं। गुलाब जामुन बनाने का तरीका आप मेरे दूसरे वीडियोस में देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने करीब दो प्याज लिए हैं मिक्सर ग्राइंडर के अंदर, जिसको हमने हरी मिर्च और साथ में लिया अदरक और इसके अंदर हमने ऐड किया लहसुन करीब बीस से पच्चीस कलियाँ, और इसमें एक सूखी लाल मिर्ची ली है मैंने ड्राई वाली, और एक चम्मच जीरा डाल के हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप बस उसे स्किप कर दीजिए, बाकी रेसिपी सेम रहेगी। ये देखिए ये पेस्ट तैयार हो गया है। इसको अब हम घी में पकाएंगे। तो कढ़ाई के अंदर हमने तीन बड़े चम्मच देसी घी का ले लिया है। घी को अच्छे से गर्म करके पिघलाएंगे। उसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे मोटे मसाले, जिसमें मैंने लिया क्रश करके बड़ी वाली इलायची, एक तेज पत्ता, साथ में लिया सिनेमन स्टिक, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा और एक इलायची, एक से दो इलायची आप ले सकते हैं खोल के लेकिन, और दो काली मिर्ची के दाने लिए हैं और जावित्री का एक आधा फूल लिया है और एक लौंग ली है और इन्हें अच्छे से हम तेल में भून लेंगे, घी में भून लेंगे, जिससे कि घी में अच्छा सा अरोमा आ जाए इन मोटे मसालों का। उसके बाद मैंने ये जो मसाले का पेस्ट बनाया था, ये पेस्ट भी ना मैं इसके अंदर अच्छे से भून लूँगी। अब मसाला बनाने के लिए एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर लिया है, तीखा वाला लाल मिर्ची पाउडर लिया है, जिससे सब्ज़ी में अच्छे से स्वाद आए। एक चम्मच kitchen king मसाले का लिया पूरा भर के और एक चम्मच धनिया पाउडर का लिया है। साथ में हल्दी पाउडर आधी चम्मच लिया है और इसमें मिलाया हमने विनेगर दो टेबलस्पून या फिर नींबू का रस मिला लीजिए और दो टेबलस्पून मैंने इसमें पानी का मिलाया है। तो अच्छे से घोल बना लेंगे। नींबू का जो रस है सब्ज़ी में बहुत ज़रूरी है, बहुत ही गज़ब स्वाद आता है। तो ये जो हमने घोल बनाया था उसको हम जो ये प्याज हम भून रहे हैं इसमें मिक्स कर लेंगे। चलिए देखिए प्याज का मसाला ऑलमोस्ट भुन चुका है। अब इसके अंदर हम घोल डाल देंगे मसाले का। अब इसे भी अच्छे से पकाना है। यहाँ पे आप जितना अच्छे से प्याज के मिक्सचर को पकाएंगे टेस्ट सब्ज़ी में उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए ये जो मसाला है इसे भी अच्छे से भून लीजिए, अच्छे से ऑयल सेपरेट होने तक जितना भी तेल या घी हमने जो डाला है वो अच्छे से देखिए रिलीज़ होना शुरू हो गया। इतना आपको इसे कंटिन्यूस चलाते हुए भूनना है। ये देखिए आपको दिख रहा है घी अच्छे से सेपरेट होना शुरू हो गया है। अब मसाले को थोड़ा ड्राई भूनने के बाद इसमें आधा कप तेज़ गर्म पानी डाला है। गर्म पानी डालने से बहुत ही फ़ायदे होते हैं, ग्रेवी जल्दी बनती है, स्वाद अच्छा आता है। ऑयल या घी जो भी आपने डाला है जल्दी सेपरेट होता है। और देखिए ठंडा पानी बिल्कुल अवॉइड करना है, सिर्फ गर्म पानी डालना है। अब आधा कप के आसपास मैंने दही लिया, एकदम ताज़ा वाला दही। दही डाल के आपको अच्छे से इसमें मसाले के साथ कंटिन्यूसली चलाते हुए मिक्स करना है, नहीं तो दही फट सकता है। जो दही है इसको आपको फटने नहीं देना है और बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पकाना है ऑयल रिलीज़ होने तक। उसके बाद भी ढक के कम से कम पाँच मिनट आपको और पकाना है। चलिए उसके बाद इसमें तीन बड़े चम्मच काजू का पेस्ट, करीब बीस काजू भीगे हुए पेस्ट बना के डाले हैं। एक चम्मच हमने गरम मसाला भी ऐड किया है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी के अंदर, तो ये ज़रूर डालें। बिल्कुल जैसा मैंने बताया है वैसे ही सब्ज़ी को बनाइए, अपने हिसाब से मसालों को मत कम ज़्यादा करिएगा। आधा चम्मच इसमें मैंने क्रीम, अमूल का फ्रेश क्रीम डाला है। आप चाहें तो घर की मलाई भी इस सब्ज़ी में डाल सकते हैं। देखिए क्रीम डालने के बाद हमने सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, सब चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। एक कप इसमें गर्म पानी डालेंगे जिससे कि जितने भी मसाले हमने डाले हैं आपस में सब अच्छे से रच बस जाएं।
देखिए कंटिन्यूसली सब्ज़ी को चलाते जाइए, नीचे से स्टिक ना हो। और नमक डाल देंगे करीब एक चम्मच या आप अपने स्वाद अनुसार, और उसे भी कंटिन्यूसली चलाते जाइए। सब्ज़ी को भी बीच में चलाते जाइए, ढक के पकाइए ऑयल रिलीज़ होने तक, क्योंकि ढकने से ही जल्दी से ऑयल सेपरेट होता है। अब इसके अंदर दो बड़े चम्मच मैंने हॉट एंड स्वीट वाला टमाटो केचप डाला है, जो मैगी कंपनी का आता है, उसका फ्लेवर ग्रेवीज़ में सबसे बेस्ट आता है। तो देखिए ऑयल अच्छे से सेपरेट होना शुरू हो चुका है। ग्रेवी को पकते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं। तेज़ गर्म पानी और डाला है। जितना आप पानी डाल के पकाएंगे उतना ही ऑयल अच्छे से सेपरेट होता है। आधा कप मैंने इसमें कद्दूकस करके पनीर का डाला है, उसे भी हम अच्छे से पका लेंगे कंटिन्यूस चलाते हुए। और आपको इस सब्ज़ी को कम से कम 10 से 15 मिनट ग्रेवी को पकाना है, अगर आप बिल्कुल ढाबे जैसा फ्लेवर और रंग रूप चाहते हैं। तो देखिए ढक के पकाया मैंने इसे और सात से आठ मिनट, और बिल्कुल सात से आठ मिनट पकाने के बाद देखिए जितना भी ऑयल या घी हमने डाला था वो सारा रिलीज़ हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच क्रश करके भुनी हुई कसूरी मेथी डाल दी, थोड़े से काजू के टुकड़े करीब वन फोर्थ कप के आसपास डाल दिए। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। काजू को आप चाहें तो घी में भून के भी डाल सकते हैं। अब जो हमने गुलाब जामुन बनाए थे ना, वो सारे के सारे डाल देते हैं। और गुलाब जामुन डालने के बाद भी आपको इसे करीब पाँच मिनट पकाना है, जिससे कि गुलाब जामुन अच्छे से सब्ज़ी को एब्जॉर्ब कर लें। और ये रेसिपी है, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपके बहुत काम आएगी। और ये देखिए जो सब्ज़ी है इसे ढक के करीब पाँच मिनट के लिए स्लो आंच पे पकाइए ऑयल रिलीज़ होने तक, जिससे कि गुलाब जामुन में अच्छे से फ्लेवर आ जाए सब्ज़ी का। सब्ज़ी अगर लगे कि गाढ़ी हो गई है तो थोड़ा गर्म पानी और डाल के पका सकते हैं। और देखिए ये जो सब्ज़ी है गुलाब जामुन डालने के बाद गाढ़ी होती चली जाएगी, इसलिए पानी का जो क्वांटिटी है आप चाहें तो बीच बीच में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए जो मैंने आपको गुलाब जामुन की रेसिपी बताई उससे गुलाब जामुन एकदम सॉफ्ट नरम बने हैं, अंदर से गुठली भी नहीं आई और इससे परफेक्ट गुलाब जामुन सब्ज़ी के लिए नहीं हो सकते। अच्छे से ग्रेवी को एब्जॉर्ब किया है। ये सब्ज़ी आप बिल्कुल मेरे तरीके से बनाकर देखिए, ढाबे वाले भी इतनी अच्छी सब्ज़ी नहीं बना सकते। आप घर में ज़रूर ट्राई करिए, गारंटेड आपको ये सब्ज़ी इतनी पसंद आने वाली है, आपके मेहमान तो आपके फ़ैन ही हो जाने वाले हैं। तो अगर आपको ये सब्ज़ी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना, वो मेरे लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है।
Jodhpur के बहुत ही पॉपुलर हम आलू की सब्ज़ी बनाने वाले हैं, जोधपुरी आलू, जो कि इतनी फास्ट बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में ना हमने थ्री टेबलस्पून तीन बड़े चम्मच ऑयल के लिए हैं। इसमें हमने मसाले में डाला कुटी हुई सौंफ, जीरा, अजवाइन, कसूरी मेथी, साबुत लाल मिर्ची, साबुत धनिया और तेज पत्ता। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं क्वांटिटी, वहाँ से नोट कर लीजिए और अच्छे से सारे मसालों को भून लीजिए। देखिए अच्छा सा खुशबू आनी चाहिए ऑयल के अंदर। अब इसमें मैंने दो से तीन बड़े चम्मच लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और साबुत हरी मिर्च को स्लिट करके डाल दिया है थोड़े से चटपटे स्वाद के लिए। आप लहसुन को, अदरक को भी अच्छे से ऑयल में भून लीजिए जिससे कि इनका कच्चापन निकल जाए और टेस्ट बहुत अच्छा आए, क्योंकि यही वो मसाला है जिससे आलू में फ्लेवर आएगा। बारीक कटा हुआ बहुत सारा धनिया और मीठा नीम डाल दिया। साथ में हमने इसमें मसालों में डाला लाल मिर्ची पाउडर, अमचूर, भुना हुआ जीरा, धनिया पाउडर, हींग, कुटी हुई मिर्च, गरम मसाला और हल्दी। स्क्रीन पे देख लीजिए, सामने क्वांटिटी मैंने लिखी है, वहाँ से कॉपी कर लीजिए। अब ये सारे के सारे मसाले जो हैं इसे भी हम डाल देंगे और भून लेंगे। बहुत ही झटपट बन जाने वाली आलू की सब्ज़ी है और खाने में इतनी गज़ब टेस्टी लगती है। और इसमें डालेंगे एक कप गर्म पानी। गर्म पानी डालने से मसाले जो है ना अच्छे से बाइंड हो जाएंगे आपस में और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें नमक डाल दिया करीब एक चम्मच के आसपास। आलू की सब्ज़ी में हल्का सा नमक कम की तरफ रहता है। और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। अगर आपके पास कचरी पाउडर है तो आप उसमें खटाई में वो भी ऐड कर सकते हैं। ये आलू हल्के से खट्टे और चटपटे रहते हैं। मैंने इसमें लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा रंग के लिए कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर भी मिलाया और एक चम्मच मैंने देगी मिर्च पाउडर मिलाया, तो उससे रंग अच्छा आएगा और तीखापन भी हो जाएगा आलूओं में। आलू करीब आधा किलो आलू, तीन से चार आलू उबले हुए मैंने इसमें काट के डाले हैं। आलू के साइज़ जो थे वो बड़े थे, इसलिए मैंने उनके चार टुकड़े करके डाले हैं एक आलू के। और अच्छे से देखिए उस पर मसाला लपेट लेंगे। अब मसाला लपेटते ही तुरंत गैस को बंद नहीं करना है, आपको ना आलूओं को मसाले के साथ ना करीब दो मिनट तक भूनना है। अब बारीक कटा हुआ इसमें धनिया डाल देंगे बहुत सारा, और आप चाहें तो इस टाइम पे अदरक कद्दूकस करके डाल सकते हैं, अदरक के लच्छे डाल सकते हैं, और ढक के आलू को करीब पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। आलू अंदर तक मसाला एब्जॉर्ब जब करेगा ना तभी उसका टेस्ट अच्छे से निकल के आएगा।
देखने में इतने टेस्टी लग रहे हैं, यकीन मानिए खाने में बहुत टेस्टी आपको लगने वाले हैं। अच्छे से आलू को पकाने के बाद आप उन्हें सर्व करिए। जो रेसिपी है आपके सामने स्क्रीन पे मैंने लिख ली है, परफेक्ट मेजरमेंट्स हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, घर में ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करके मुझे ज़रूर बताइए और आप इसे जब घर में ट्राई करें तो मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए अब गट्टा पुलाव बना लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, आपको लग रहा है कि बिरयानी बनी है, लेकिन एक्चुअली में मैंने इसे जिस तरीके से बनाया है ना, आपको ऐसा ही लगेगा कि आप बिरयानी खा रहे हो। इतने टेस्टी ये गट्टा पुलाव बन के रेडी हुए हैं। गट्टे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप बेसन। अब बेसन में बीच में जगह बना दी जिससे कि हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड कर सकें। मैंने एक चम्मच नमक डाला, हल्दी डाली करीब आधी चम्मच, एक चम्मच भर के मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है, भुना जीरा पाउडर डाला है इसमें आधी चम्मच और साथ में हींग डाल दिया है एक चौथाई चम्मच, एक चम्मच कुटी हुई सौंफ डाली है, एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है, एक चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर डाला है और आधी चम्मच चाट मसाला या अमचूर का और गरम मसाला आधी चम्मच, अजवाइन एक चौथाई चम्मच के आसपास और मीठा सोडा एक चौथाई चम्मच। सारे मसालों के को और मीठे सोडे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें तीन बड़े चम्मच ऑयल के डालें। ऑयल जो होता है गट्टे में सबसे इम्पॉर्टेंट होता है मोइन, क्योंकि अगर आप ये मोइन नहीं देंगे तो गट्टे सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से मोइन दिया है। ये देखिए इस तरीके से पेड़ा बनना चाहिए, उतना मोइन आपको गट्टों में देना होता है, तब जाके गट्टे अंदर से एकदम पूसरे और सॉफ्ट बनते हैं। अब चार बड़े चम्मच के आसपास हमने पानी लिया है जिससे हम आटा लगा देंगे गट्टों का। कई लोग गट्टे में दही भी डालते हैं, अगर आप चाहें तो दही डाल सकते हैं, मलाई भी डालते हैं, मैंने दही नहीं डाला। अच्छे से आटे को देखिए इस तरीके से मलना होता है, तब जाके एकदम मुंह में घुल जाने वाले गट्टे बनते हैं। तो देखिए कितना नरम और सॉफ्ट आटा मैंने लगा के तैयार कर लिया है कि आप इससे रोटियां बेल सकते हैं। इतना नरम ये आटा बनता है गट्टों का। जोधपुरी गट्टे हैं। अब इनको लंबा लंबा देखिए मैंने बराबर शेप में काट लिया है। अब इन्हें हाथ से गोल कर लेंगे। एकदम पतले पतले गट्टे बना रहे हैं हम गट्टे पुलाव के लिए, मोटे मोटे गट्टे अच्छे नहीं लगते। तो देखिए इस तरीके से हमने इन्हें लंबा शेप दे दिया है बराबर सा। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमने सारे गट्टे बना के तैयार कर लिए हैं। अब इन गट्टों को हमें एकदम तेज़ उबलते हुए गर्म पानी में उबालना है। जो पानी है मैं दो से तीन मिनट के लिए उबाल लिया था अच्छे से। अब इस पानी के अंदर हम गट्टे डाल देंगे। तो देखिए सारे गट्टों को पानी में डालने के बाद हम थोड़ी देर के लिए करीब सात से आठ मिनट के लिए ढक के मैक्सिमम दस मिनट तक हमें ढक के गट्टों को पकाना है। देखिए ऊपर आप ये जो बबल्स देख रहे हैं इसका मतलब गट्टे जो हैं अंदर से एकदम बन के तैयार हैं और एकदम सॉफ्ट बने हैं कि देखिए आसानी से टूट रहे हैं।
तो ये सारे गट्टों को पानी में से हम बाहर निकाल लेंगे। अब जो गट्टे का बचा हुआ पानी है ना, इससे आप चाहें तो कढ़ी बना सकते हैं या इसे आटा मथ सकते हैं, आपको अगर इस्तेमाल करना हो तो। तो देखिए ये सारे के सारे गट्टे मैंने काट लिए हैं चक्कू से इक्वल साइजेस में। अब इन गट्टों को देखिए, मैं आपको दिखा दूं कितने सॉफ्ट हैं, आसानी से हाथ से तोड़ने से टूट रहे हैं। अब कई लोग गट्टा पुलाव बनाने के लिए गट्टों को फ्राई करते हैं, लेकिन मैं फ्राई नहीं करूंगी। तीन बड़े चम्मच मैंने घी के लिए हैं, घी में ये टेस्टी लगते हैं। साथ में मोटे मसाले में जावित्री, लौंग, बड़ी इलायची, तेज पत्ता, सिनेमन स्टिक का लिया है, सौंफ और मैंने सूखा धनिया, कसूरी मेथी, जीरा और थोड़ा सा अजवाइन लेके इनको मिक्स कर दिया। स्क्रीन पे से देखकर आप इंग्रेडिएंट्स नोट कर सकते हैं। तो देखिए इनको हल्का सा भूनने के बाद इसमें काजू और किशमिश भी ऐड कर देंगे, दो दो बड़े चम्मच। काजू को भी हल्का सा भून लेंगे, भूनकर अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची डाल दी है, दो दो बड़े चम्मच। और लहसुन का बहुत ही गजब टेस्ट आता है गट्टा पुलाव के अंदर। अगर आप लोग नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, पर जो खाते हैं वो ज़रूर डालिए। अब इसमें दो प्याज को फाइनली चॉप करके मैंने ऐड कर दिया है। प्याज को ना आपको अच्छे से भून लेना है करीब तीन से चार मिनट। बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक चम्मच के आसपास इसमें नमक डाल दिया, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर लीजिए। अब नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर को। मैंने कद्दूकस कर लिया था दो टमाटरों को, तो कद्दूकस करके ही ऐड करना है, तभी टमाटर जो रहेंगे उनके छोटे छोटे पीसेस रहेंगे जो हमें चाहिए। एकदम प्योरे नहीं करना है, नहीं तो एकदम पानीदार हो जाएगा टमाटर। तो देखिए टमाटर डालने के बाद इसमें पुदीना, धनिया और मैंने मीठा नीम को बारीक काट के डाल दिया, करीब तीन तीन बड़े चम्मच। अब इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पुदीना, धनिया और मीठा नीम डाला है। रेसिपी मैं आगे शेयर कर दूंगी। ये सारे मसाले इसमें मैंने धनिया, लाल मिर्ची, हल्दी, गरम मसाला, चाट मसाला, हींग और भुना जीरा पाउडर डाल के इंक्लूड किया है। ये सारे मसाले मिक्स कर लेंगे अच्छे से, आप स्क्रीन पे से नोट कर सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच देसी घी का डाला है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, घी का अरोमा आता है। तो ये ज़रूर से आप बिल्कुल इसी तरीके से बनाना जैसा मैं बना रही हूँ। अब जो गट्टे हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। अगर आप चाहें तो गट्टों को फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी बिना फ्राई करे ऐड कर रही हूँ। दो गट्टों को तीन से चार मिनट भूनने के बाद मैंने करीब दो कप उबले हुए चावल लिए हैं।
एक कप कच्चा चावल जब आप उबालेंगे तो वो दो कप उबले हुए चावल हो जाएंगे। उबालने का तरीके का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी कि मैं चावल कैसे उबालती हूँ, मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ वीडियोस में। और ये सारे के सारे चावल मिलाने के बाद बिल्कुल हल्के हाथ से आप मसाले में चावलों को मिक्स करिए, बहुत ही हल्के हाथ से। उसके बाद हम इन चावलों को हल्का सा दम देंगे। जी हाँ, थोड़ा सा बिरयानी जैसा लुक देने के लिए, थोड़ा सा बिरयानी जैसा टेस्ट आएगा। ये मैंने कलर्ड मिल्क डाला है, फूड कलर तीन तरह का लिया, ऑरेंज, रेड और येलो। ऑर्गेनिक फूड कलर है, साथ में घी और दूध में कलर को मिला के करीब मैंने आधा कप दूध इसमें इंक्लूड कर दिया और बारीक कटा हुआ धनिया, पुदीना और मीठे नीम के पत्ते डाल के ढक के एकदम स्लो आंच पे पुलाव को 10 मिनट के लिए दम दिया है। एकदम स्लो आंच पे दिया है। और ये सारे मैंने इंग्रेडिएंट्स और लिस्ट पूरी रेसिपी दे दी है, आप नोट कर लीजिए, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये देखिए 10 मिनट के बाद चावल एकदम फूल गए हैं और बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है, बिल्कुल एकदम खुशबूदार हो चुके हैं, बिरयानी की तरह घी की खुशबू, मसालों की खुशबू और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पुलाव बने थे। इसे देखते ही अभी मुंह में पानी आ रहा है। आप भी इसे घर में बिल्कुल इसी तरीके से ट्राई करना, आप खुद तारीफ़ करोगे कि मैंने आपको बहुत ही अच्छे गट्टा पुलाव बनाना बताया है। तो घर में बिल्कुल मेरे तरीके से गट्टा पुलाव बनाइए, यकीन मानिए ये आपकी पुलाव की आज तक की बेस्ट रेसिपी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपके लाइक से ही मोटिवेशन मिलता है। हम बनाएंगे दलिए की लापसी, जो कि Rajasthan की बहुत पॉपुलर मिठाई है, जो खाने में टेस्टी है और स्वास्थ्य के लिए ये बहुत ही लाभदायक होती है। तो चलिए बनाना सीखते हैं दलिए की लापसी। इसके लिए देसी घी लिया मैंने करीब वन फोर्थ कप, जिसे अच्छे से कढ़ाई में गरम कर लिया। आधा कप उसमें डाला दलिया, ब्रोकन व्हीट, और दलिए को आपको घी के अंदर अच्छे से मीडियम आंच में सेकना है ब्राउन होने तक। देखिए इस तरीके से दलिया हल्का फूल जाएगा, रंग बदल जाएगा, ब्राउन सा हो जाएगा, तब तक आपको दलिए को अच्छे से सेकना है। इसमें डालेंगे तीन लौंग, लौंग का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, फ्लेवर, और डालेंगे तीन बड़े चम्मच काजू, टुकड़ी वाले काजू, और वन फोर्थ कप कद्दूकस किया हुआ खोपरा। ये ताज़ा खोपरा है, जो खोपरा सूख जाता है उसको घर में कद्दूकस करके हमने इसमें ऐड किया है और अच्छे से खोपरे को, काजू को भी सेक लेंगे। फिर इसमें तीन बड़े चम्मच किशमिश के मिलाएंगे और किशमिश भी हल्का सा सेक लेंगे।
दलिया और ड्राई फ्रूट्स के अच्छी तरह भुन जाने के बाद इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे कुकर में। अब कुकर के अंदर मैंने डेढ़ कप पानी लिया है, इसे हम कुकर में बनाएंगे, जल्दी बनेगा। और डेढ़ कप पानी डालने के बाद करीब तीन चौथाई कप मैंने गुड़ का इस्तेमाल किया है। गुड़ लिया है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, हेल्थ के लिए। और डालेंगे आधा चम्मच इलायची का पाउडर, जो कि मैं छिलके समेत इलायची को मिक्सी में हल्का सा चीनी डाल के पाउडर बना लेती हूँ। अब जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए, पानी में उबाल आ जाए, तो उसके बाद आपको इसके अंदर मिलाना है सिका हुआ दलिया। तो ये देख सकते हैं आप, जो दलिया हमने सेका था वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए दलिया ऐड करने के बाद थोड़ी सी देर आप पानी के अंदर दलिया को उबाल लीजिए। उसके बाद आप कुकर का ढक्कन बंद करके आप स्लो आंच पे करीब पाँच सीटियाँ आपको एकदम स्लो फ्लेम पर लेनी है। पाँच सीटियाँ स्लो फ्लेम पर। उसके बाद जब अच्छे से कुकर ठंडा हो जाए तो विसल को निकाल कर हम दलिया को चेक करेंगे। और देखिए ये रेसिपी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये देखिए जो दलिया है कितना परफेक्ट कलर आया है, एकदम परफेक्ट। जो गांव में लापसी बनती है Rajasthan में दलिए की, वो मैंने बनाई है, वो भी कुकर में। तो आप इसे घर में ज़रूर बना के देखिए। इसके आगे सारी की सारी मिठाइयाँ फेल हैं और ये खाने में इतना टेस्टी लगता है। एक बार ना इसे मेरे तरीके से घर में ज़रूर ट्राई करिए, हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा। और आप मुझे ज़रूर बताना कि ये कैसा बना। हम Jodhpur के बहुत ही फेमस नरगिसी कोफ्ते बनाने जा रहे हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हो सकता है आपके लिए ये नए हो, आपने शायद आज से पहले इन्हें ना खाया हो, लेकिन घर में बनाकर देखिए, आपको इतना मज़ा आने वाला है। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ये नरगिसी कोफ्ते बनते हैं। चार उबले हुए मीडियम साइज़ के मैंने इनके लिए आलू लिए हैं, करीब तीन से चार लोगों के लिए सफिशेंट है। अब इन आलू को हमने हाथ से अच्छे से मैश कर लिया। चलिए इनका मसाला तैयार कर लेते हैं। और इनका मसाला बनाने के लिए सबसे पहले तीन बड़े चम्मच हमने ऑयल के लिए और उसमें मिलाया आधी चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद हमने दो बड़े चम्मच करीब बारीक कटा हुआ मीठा नीम और दो बड़े चम्मच अदरक कद्दूकस करके मिक्स कर लिया ऑयल में। अच्छे से अदरक को भी ऑयल में सेक लेंगे जिससे कि अच्छा सा फ्लेवर आए। उसके बाद काजू और किशमिश दो दो बड़े चम्मच डाल के उनको भी ऑयल में भून लेंगे। देखिए अच्छे से काजू और किशमिश भुनने के बाद आधा कप करीब मैंने उबले हुए मटर डाल दिए हैं। आपके पास फ्रोज़न मटर है तो वो भी डाल सकते हैं, और अगर मटर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। एक कप मैंने कद्दूकस किया हुआ बीट रूट डाल लिया है जो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब बीट रूट को ना अच्छे से ऑयल में पका लेंगे। थोड़ा सा पाँच मिनट पकाने के बाद इसमें हमने मसाला ऐड किया। देखिए ये मसाला मैंने कैसे बनाया है। दो चम्मच मैंने साबुत धनिए के बीज लिए मिक्सी के जार में, इसमें लिया मैंने करीब एक चम्मच सौंफ का।
सौंफ डालने के बाद इसमें एक सूखी लाल मिर्च ली मैंने एक पूरी, और इसमें मिलाया मैंने आधा चम्मच गरम मसाले का। गरम मसाला डालने के बाद इसमें ऐड किया मैंने मिर्ची पाउडर करीब एक चम्मच, और इसमें मिलाया हमने हल्दी पाउडर आधी चम्मच। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालने के बाद डालेंगे अजवाइन का आधी चम्मच, और इसके अंदर ऐड किया हमने citric acid powder one four teaspoon, एक चौथाई चम्मच नींबू का सत। इसमें मिलाया एक चम्मच चीनी का, जिससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आने वाला है, तो ये ज़रूर डालिए। आधी चम्मच हमने जो पुदीना सूखा हुआ होता है उसका पाउडर डाला है, और अमचूर पाउडर आधी चम्मच डाला है, साथ में कचरी पाउडर डाला है एक चम्मच। इसकी जगह आप आधी चम्मच चाट मसाला डाल सकते हैं, अगर ये ना हो तो ये भी खटाई होती है। चलिए इनको हम दरच लेंगे, पाउडर नहीं बनाएंगे, केवल मोटा मोटा मसालों को ना दरच लेंगे। तो देखिए मसाला अच्छे से हमने मोटा मिक्सी के अंदर पीस लिया है। इसी मसाले को, सारे के सारे मसाले को हम आलूओं के मसाले में ऐड करेंगे। अब ये जो मसाला है मोस्टली Jodhpur के अंदर कोफ्तों की रेसिपीज़ में इस्तेमाल होता है। आप जब भी कोई कोफ्ता बनाना चाहें मसाला बना के घर में रख लीजिए, इसे आप पराठों में भी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने डाला नमक का मसाला डालने के बाद, और अच्छे से हमने करीब पाँच मिनट सबको पका लिया। उसके बाद तीन बड़े चम्मच मैंने अनार के दाने डाल के एक से दो मिनट उसे भी पका लिया। देखिए इसमें मैंने अनार दाना क्रश करके भी डाला है, एक बड़ा चम्मच। ये ना हो तो अनार की क्वांटिटी जो ताज़ा अनार है वो ज़्यादा डाल सकते हैं आप। अच्छे से एक मिनट पकाने के बाद एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हमने पुदीना डाल दिया, एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई डाल दी, और धनिया हमने वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ डाल के उसे भी अच्छे से दो मिनट पकाने के बाद इसमें उबला हुआ आलू डाल दिया। अब जो आलू है उसे भी आपको करीब सात से आठ मिनट अच्छे से पकाना है। ये नहीं कि आलू डालते ही आप गैस बंद कर दें, कम से कम सात से आठ मिनट अच्छे से आलू को मीडियम आंच पे सेकिए। जब आलू अच्छे से सिक जाए, सारे मसाले फूल जाएं, उसके बाद इन आलूओं को हम प्लेट में निकाल कर ठंडा करेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप मसाला रेडी करिए, बहुत ही बेस्ट टेस्ट वाला मसाला ये बनता है। आप खुद आश्चर्यचकित रह जाएंगे, इतना टेस्टी ये मसाला बनता है। तो देखिए जब मसाला बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो हम इसके गोले बना लेंगे, चीकू के आकार के छोटे-छोटे गोले बनाकर हमने रख लिए हैं। अगर आपके घर में कोई पार्टी है तो एक दिन पहले आप चाहें तो ये गोले बनाकर रख सकते हैं। अब ये मैंने ब्रेड क्रम्ब लिया है एक कप। ब्रेड को अच्छे से दो दिन धूप में सुखाने के बाद ये ब्रेड क्रम्ब बनता है, जो बहुत ही क्रंची होता है और इसी से कुरकुरापन आता है।
आप जो ताज़ी ब्रेड को मिक्सी में पीस लेते हैं उससे कुरकुरापन कभी नहीं आ सकता क्योंकि वो नरम ब्रेड होती है। तो ब्रेड को या तो माइक्रोवेव कर लीजिए, सुखा लीजिए, उसके बाद उसका ब्रेड क्रम्ब बनाइए। इसमें आधा कप मैंने डाला है चावल का आटा, जिससे कुरकुरापन और ज़्यादा बढ़ जाएगा। साथ में डाला है नमक का करीब आधी चम्मच। इसमें डाला बेकिंग सोडा हमने वन फोर्थ टीस्पून और थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर स्वाद के लिए, प्लस रंग भी अच्छा आएगा कोफ्तों का। तो देखिए अच्छे से ब्रेड क्रम्स को और चावल के आटे को मिक्स कर लिया। इतनी कुरकुरे कोफ्ते आपने अपनी लाइफ में कभी नहीं खाए होंगे जो अभी बनने वाले हैं। एक कप मैंने मैदा का लिया और आधा कप मैंने कॉर्नफ्लावर का लिया और इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे नमक का करीब आधी चम्मच। और नमक डालने के बाद हमने बेकिंग सोडा डाला इसमें करीब वन फोर्थ टीस्पून। अब इसमें मिर्ची पाउडर डालेंगे करीब आधी चम्मच और इसको भी हम एक बैटर में कन्वर्ट कर देंगे। तीन चौथाई कप इसमें पानी डाल के घोल बनाया। देखिए इतना गाढ़ा आपको ये घोल बनाना है। तो हमने ये मैदा का घोल बना लिया है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो आप रेसिपी को नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि घर पे आप आसानी से नरगिसी कोफ्ते बना सकें। अब जो ये घोल हमने बनाया था उसमें हमने एक गोले को, पेड़े को डाल दिया, उसके बाद उसे ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लिया। देखिए इस तरीके से। तो ये नरगिसी कोफ्ते खाने में इतने कुरकुरे लगते हैं, ऐसा लगता है कि आप कोई कचौड़ी खा रहे हैं। देखिए अब ब्रेड क्रम्ब से कोट करने के बाद फिर से एक और बार इसको बैटर में डालेंगे और दोबारा से ब्रेड क्रम्स में कोटिंग कर देंगे। तो ये प्रोसेस दो बार करने के बाद देखिए बिल्कुल परफेक्ट कोटिंग नरगिसी कोफ्ते की तैयार है। इससे बहुत ही बढ़िया कुरकुरे कोफ्ते बनते हैं। इससे कुरकुरे कोफ्ते शायद ही कोई बना सकता है। आप ज़रूर ट्राई करना। मीडियम हॉट ऑयल में आप कोफ्तों को वन बाय वन डालते जाइए और चम्मच नहीं लगानी है जब तक कोफ्ते थोड़े से सिक ना जाएं। तो करीब तीन से चार मिनट बाद आप चम्मच से कोफ्तों को हिलाइए, नहीं तो कोफ्तों का शेप ख़राब हो जाएगा। तो देखिए एकदम कचौड़ी जैसे, जैसे गोल कचौड़ी होती है, बिल्कुल उस तरीके से एकदम कुरकुरे ये कोफ्ते बनते हैं। घर में ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत नई रेसिपी है, एकदम नया एक्सपीरियंस होगा, बहुत पसंद आने वाला है आप सबको ये कोफ्ते। ये कोफ्ते ठंडे होने के बाद भी अगले दिन भी इतने ही कुरकुरे कुरकुरे लगते हैं, इसलिए घर में आप ज़रूर ट्राई करिए। एकदम क्रिस्पी। ये देखिए काट के मैं आपको दिखा रही हूँ बाहर से कितने सख्त हैं, कितने कुरकुरे हैं, बिल्कुल कचौड़ी की तरह। तो आप इन्हें घर में ज़रूर ट्राई करिए, गर्मा गर्म ये बहुत अच्छे लगते हैं। इनफैक्ट अगले दिन भी ये बहुत अच्छे लगते हैं और कुरकुरे बने रहते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है। और इन्हें जब आप घर में बना लो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना कि ये कैसे बने। आपके लिए ऐसे बहुत सारी रेसिपीज़ मैं लाती रहूँगी।
अब हम बनाएंगे मंगोड़ी की सब्ज़ी, जो कि Rajasthan की बहुत ही पॉपुलर सब्ज़ी है और इतनी टेस्टी होती है कि इसे बनाकर जब आप खाएंगे तो एक की जगह चार ही रोटियां खाएंगे, इतनी टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। ये हमने ली है पीली मूंग की दाल की बनी हुई आधा कप मंगोड़ी। जो मंगोड़ी होती है इसे बनाना बहुत आसान है। दो घंटे दाल को भिगोइए और फिर उसके बाद उसका पेस्ट बना के थोड़े मसाले ऐड करके आप उनको किसी कोन की मदद से या हाथ से मंगोड़ियों को चूट लीजिए और सुखाने रख दीजिए धूप में दो से तीन दिन। उसके बाद मंगोड़ियाँ रेडी हो जाती हैं। तो चलिए मंगोड़ियों को ना बेलन से मैंने दरदरा सा कूट लिया। इस तरीके से किसी भी मोम दस्ते से आप उसे कूट लीजिए। ये देखिए मंगोड़ियाँ एकदम प्रॉपरली मैंने दरच ली हैं, ना ज़्यादा बारीक करनी है ना ज़्यादा मोटी रखनी है और इनको प्लेट में निकाल लेंगे। अब मंगोड़ी बनाने से पहले ना हमेशा मंगोड़ियों को थोड़ा सेका जाता है, उसके बाद इसे बनाया जाता है। हम कुकर में बनाएंगे, बहुत फास्ट बन के तैयार होती है। दो टेबलस्पून मैंने ऑयल का डाला, उसमें डाला आधी चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद एक सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल दिया। अब दोनों को जीरा और लाल मिर्च को भी भून लीजिए अच्छे से। जब जीरा और लाल मिर्च अच्छे से भून जाए उसके बाद इसके अंदर मंगोड़ी डाल देंगे और दो से तीन मिनट स्लो फ्लेम पे मंगोड़ी को ना सुनहरा होने तक आपको भूनना है, जलाना नहीं है, लेकिन अच्छे से गोल्डन होने तक भूनना है। देखिए आप देख सकते हैं मंगोड़ी ने अपना कलर चेंज करना शुरू कर दिया है। अब ये कुक टमाटो प्यूरी है जो मैं बना के रख लेती हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये मैंने ऐड कर दी करीब आधा कप और इसमें डाला एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और साथ में डाला एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर का और भुना हुआ जीरा पाउडर आधी चम्मच, साथ में मिलाया हींग का वन फोर्थ टीस्पून, एक चौथाई चम्मच और इसमें आधा चम्मच अमचूर डाल दीजिए या फिर चाट मसाला, उससे अच्छा फ्लेवर आता है। Garam masala powder one fourth teaspoon, एक चौथाई चम्मच और हल्दी आधा चम्मच मिला लीजिए। ये सारे मसाले मिलाने के बाद ना इसमें करीब दो कप पानी मैं अभी डाल रही हूँ, टोटल में तीन कप पानी इसमें पड़ेगा। तो ये परफेक्ट मेजरमेंट है जब भी कभी आप आधा कप मंगोड़ी बना रहे हैं, क्योंकि आधा कप मंगोड़ी दरचने के बाद लगभग एक कप हो गई थी, तो तीन कप पानी और बारीक कटा हुआ बहुत सारा धनिया और बारीक कटा हुआ मीठा नीम डाल देंगे। साथ में हरी मिर्च, एक हरी मिर्च को बारीक काट के डाल देंगे और कद्दूकस करके इसमें अदरक भी डालने वाली हूँ। अच्छे से सारे मसालों को, सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मंगोड़ी में थोड़ा सा नमक कम ही डलता है तो आप शुरू में कम ही नमक डालिए अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो। और कद्दूकस करके आधा टेबल स्पून, आधा बड़ा चम्मच मैंने अदरक का डाला है।
कसूरी मेथी भी डाल दी है, आधी चम्मच, अच्छा स्वाद आएगा इससे बहुत। बिल्कुल इसी तरीके से मंगोड़ी बनाइए जिस तरीके से मैं बना रही हूँ। यकीन मानिए बेस्ट सब्ज़ी बन के तैयार होगी आपकी लाइफ की। ये देखिए इसके अंदर मैंने मिक्स कर लिया है एक कप और पानी। तो मैंने आपको बताया था कि टोटल कुटी हुई एक कप मंगोड़ी में करीब तीन कप पानी मैंने डाला है। ठीक है, अब इसमें हमने लिया है चार सीटियाँ एकदम स्लो फ्लेम पर। कुकर को सबसे छोटे वाली गैस पे रख के गैस का फ्लेम कम करके चार सीटी ले लीजिए। रेसिपी कॉपी कर लीजिए, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके बहुत काम आएगी। और देखिए जब कुकर ठंडा हुआ तो मंगोड़ी को हमने चेक किया, एकदम परफेक्ट गल के मंगोड़ी तैयार है और बहुत ही अच्छी बनी है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत टेस्टी लगती है ये, इतनी टेस्टी कि आप जब बनाएंगे तो आप खुद समझ जाएंगे कि ये कितनी टेस्टी लगती है। और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके पास मंगोड़ी घर में रेडी नहीं है तो अमेज़ॉन पे ना आसानी से मंगोड़ियाँ मिलती हैं, किसी भी किराने की दुकान पे आजकल रेडीमेड मंगोड़ियाँ मिलती हैं, तो वहाँ से ले सकते हैं। और मंगोड़ी की सब्ज़ी स्वास्थ्य के लिए, हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, क्योंकि सन ड्राइंग प्रोसेस से ये मंगोड़ियाँ बनती हैं, जिससे आपको भरपूर न्यूट्रिशन मिलता है फर्मेंटेशन की वजह से। इसलिए इसे घर में ज़रूर बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके ज़रूर बताएं। सिर्फ दो ही मिनट में ये पापड़ की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप झटपट इसे बना के खा सकते हैं और ये इतनी टेस्टी लगती है कि आपको इसे रोज़ बना के खाने का मन करेगा। तीन मैंने इसमें भुने हुए पापड़ लिए हैं। पापड़ को आप फ्राई कर सकते हैं या रोस्ट कर सकते हैं, गैस पे भून लीजिए या माइक्रोवेव कर लीजिए। और हाथ से मैंने इन्हें तोड़ लिया है। टुकड़ों को थोड़ा बड़ा रखेंगे, एकदम चूरा नहीं करेंगे पापड़ का। चलिए अब इन्हें छौंक लेते हैं। एक कढ़ाई या पैन ले लीजिए, उसमें दो चम्मच ऑयल का डाला है मैंने और साथ में डाला है एक चम्मच जीरे का। हमने Cooked Tomato Paste लिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एक टमाटर कद्दूकस करके पका लिया, उसमें आधी चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर का, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी का डाला है और साथ में डाला है इसमें नमक। पापड़ की सब्ज़ी में नमक कम डलता है क्योंकि पापड़ में ऑलरेडी नमक होता है। और डेढ़ चम्मच के आसपास धनिया पाउडर डाला है। साथ में भुना जीरा पाउडर आधी चम्मच डाला है और आमचूर पाउडर आधी चम्मच डाला है। इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो टमाटर की जगह दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर घर में दही है तो मसाले दही में डाल के फेंट लीजिए और आधा कप के आसपास पानी डाल लिया है। तो ये हमारा जो घोल तैयार हो गया है मसाले का, इससे हम पापड़ की सब्ज़ी को छौंकेंगे।
चलिए अब सबसे पहले हमने हींग डाल दिया है। जीरा जैसे ही तड़क गया उसके बाद हींग डालने के बाद थोड़ा सा मीठा नीम करीब छः पत्तों को बारीक काट के और धनिया पत्ती करीब दो बड़े चम्मच बारीक काट के डाल दिया है। अब इसमें हमने जो घोल तैयार किया है ना मसाले का, वो डाल देंगे। अगर दही से बनाया है तो भी इसी स्टेज पे ऐड करेंगे। अब जो घोल है उसे पकाने के लिए मैंने और डेढ़ कप पानी डाल दिया। इसे झोल बोलते हैं, हम पापड़ की झोल की सब्ज़ी बना रहे हैं। झोल को एक से दो मिनट पकाने के बाद इसमें जो हमने चूरा करके पापड़ तैयार किए हैं वो पापड़ डाल देंगे। कई लोग बिना सेके भी पापड़ की सब्ज़ी बनाते हैं, तो आप वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन सेकने के बाद स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कि पापड़ को केवल डालने के बाद एक से दो मिनट पकाइए और गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है परोसने के लिए। पापड़ की सब्ज़ी को आप एक से दो दिन फ्रिज में रख के खा सकते हैं। धनिया पत्ती डाल के गार्निश करेंगे। गैस तुरंत बंद कर देंगे एक मिनट बाद पापड़ डालने के बाद, नहीं तो पापड़ बहुत ज़्यादा नरम हो जाते हैं। ये आपके लिए रेसिपी है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस पापड़ की सब्ज़ी को आप चाहें तो दही से बना सकते हैं, टमाटर की जगह वन फोर्थ कप दही ले सकते हैं, उसका झोल बना सकते हैं। प्रोसीजर बिल्कुल सेम रहेगा। अगर टमाटर और दही दोनों ही घर पे नहीं है तो आप दो बड़े चम्मच बेसन को पानी में घोल के उसमें मसाले डाल के उसका भी झोल बना सकते हैं। तो इस पापड़ की सब्ज़ी को ना कई तरीक़ों से बनाया जा सकता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं। झटपट बनने वाली सब्ज़ी है, आज ही घर में बनाइए और मुझे बताइए कि ये आपको कैसी लगी। Rajasthan का बहुत ही पॉपुलर है ये चूरी का पराठा। तो चलिए चूरी का पराठा आपको बनाना बताती हूँ। एक और ख़ास बात कि ये हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, फुल ऑफ प्रोटीन होता है। तो इसे आप घर में बना के कभी भी नाश्ते के साथ या खाने के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए चूरी का पराठा बनाने के लिए हमने लिया है एक कप साबुत हरी वाली मूंग की दाल। अब ये बहुत ही हेल्दी होती है। अब देखिए दाल को आपको अच्छे से ना पोंछ लेना है किसी कपड़े से या धो के एक बार थोड़ा सा पंखे में सुखा लेना है। जब बिल्कुल पानी सूख जाए उसके बाद एक कप दाल को मिक्सी के जार में डालेंगे, ग्राइंडर जार में, और बिल्कुल दो से तीन बार चलाएंगे और इस तरह से दरदरा उसको पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं पीसना है आपको, लेकिन दरदरा सा। और इसको बना के आप ऐसे डब्बे में बंद करके रख लीजिए, जितनी ज़रूरत होगी उतना इस्तेमाल करेंगे। आधा कप ले लिया मैंने और बाकी बचा के रख ली दाल को। अब उसमें मैंने डेढ़ कप पानी मिक्स कर दिया है। डेढ़ कप पानी मिक्स करने के बाद एक से दो घंटे आपको केवल इसे पानी के अंदर सोक करना होता है और पानी समेत इसे हम इस्तेमाल करने वाले हैं। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, केवल एक से दो घंटे मिनिमम आप एक घंटे और मैक्सिमम दो घंटे भिगा के रखिए या ओवरनाइट भी भिगा के रख सकते हैं अगर आप चाहें तो। अब ये मैंने डेढ़ कप आटा लिया है गेहूं का और उसमें आधा कप मैंने मिलाया बेसन और करीब एक चौथाई कप सूजी डाल दी है। सूजी, बेसन, आटे सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद इसके अंदर ये मसाले डालेंगे। देखिए मसाले में मैंने कसूरी मेथी, भुना जीरा, साबुत जीरा, हींग, अजवाइन, आमचूर पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल किया है। सामने आप स्क्रीन पे देख सकते हैं क्वांटिटी, वहाँ यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके कॉपी कर लीजिए। तो ये सारे के सारे जो मसाले हैं इसमें जाएंगे, तब जाके जो मसाला हो, होता है वो पराठे को टेस्टी बनाता है। नमक डाल दिया स्वाद अनुसार, करीब एक से डेढ़ चम्मच, जितना भी आप नमक अपने यूजुअली आटे में डालते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि इसमें दाल भी नमक को एब्जॉर्ब करेगी। अब ये जो भीगी हुई दाल है ना, ये सारी की सारी पानी समेत, देखिए पानी तो दाल ने काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब कर लिया। अब पराठों को ज़्यादा दिन चलाने के लिए और पोसरा बनाने के लिए इसमें तीन बड़े चम्मच हमने ऑयल का मोइन दिया है। अच्छे से दाल को, ऑयल को और मसालों को, आटों को सबको मिक्स कर लेंगे। जितनी ज़रूरत होगी छींटे देंगे, उतना ही पानी का, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। आटा जो है नरम और सख्त के बीच का लगाना है, ना ज़्यादा नरम ना ज़्यादा सख्त। तो देखिए अच्छे से मथते हुए हम इस आटे को गूँथ लेंगे। ये जो पराठे हैं ये काफ़ी दिन आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। सुबह चाय के साथ, शाम को इवनिंग में एज अ स्नैक भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं, बिल्कुल मठरी की तरह आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए आटा जो है लग के बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको हम डिवाइड कर लेंगे अपने हिसाब से, जितने भी साइज़ के हमको बॉल्स बनाने हैं, पराठे का जो भी साइज़ रखना है। और फिर ढक के आटे को आप सेट करने रख दीजिए करीब 20 मिनट के लिए। उसके बाद हम आटे की लोइयां बना लेंगे, एक एक पेड़ा उठा के, और उसके पराठे बेल लेंगे। तो देखिए आप पलोतन सूखा लगा के और इन पराठों को बेल लीजिए नॉर्मल जैसे आप चपाती बेलते हैं। बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये पराठे। एक बार आप बना के देखिए, ज़रा भी मेहनत नहीं है इन्हें बनाने में और बिना मेहनत के आपको इतना अच्छे से प्रोटीन के पराठे खाने को मिल रहे हैं। तो देखिए पराठे जो हैं मैंने बेल लिए हैं, इसी तरीके से आपको बेलने हैं, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा थिक, नॉर्मल। अब गरम तवे पे सेक लेंगे। रेसिपी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जो पराठे हैं बिल्कुल आपको जो नॉर्मल आप पराठे सेकते हैं वैसे सेक लीजिए, घी में तेल में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप चाहें तो बिना ऑयल के भी सेक सकते हैं, लेकिन अगर आप ट्रैवलिंग में ले जाना चाहते हैं तो आप इन्हें ऑयल में सेक लीजिए। और देखिए इस तरीके से आप पराठों को जितना मर्जी क्रिस्प करना चाहते हैं कर लीजिए और ये बिल्कुल रेडी है। जब पराठे थोड़े ठंडे हो जाएं उसके बाद आप इन्हें एयरटाइट कंटेनर में रख के चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं। आप इन्हें दो से तीन दिन रूम टेम्परेचर पे बाहर भी रख सकते हैं। आप इन्हें लहसुन की चटनी या कोई सी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, दही के रायते के साथ या सब्ज़ी के साथ। अल्टीमेट प्रोटीन से भरे हुए ये पराठे आप घर में ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करके ज़रूर बताएं। हम बनाएंगे Jodhpur के मशहूर लहसुन के कोफ्ते, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आपने मुंबई के वड़ा पाव खाए होंगे, लेकिन इन कोफ्तों की बात बहुत अलग है। खाने में टेस्टी हैं, बनाने में आसान। हमने लिए हैं चार उबले हुए आलू। आलूओं को आप दो से तीन सीटी लगा के कुकर में उबाल लीजिए, उसके बाद हाथों से फोड़ लीजिए। देखिए हमने आलू को मैश कर लिया है। आलू के कोफ्ते बनाने के लिए मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए हमने दो साबुत धनिए के बीज लिए हैं मिक्सी के जार में। ये मसाला बनाएंगे। एक चम्मच हमने सौंफ का लिया है, साबुत सौंफ भी ले सकते हैं, कुटी हुई भी ले सकते हैं। एक सूखी हुई लाल मिर्ची का लिया है और इसमें गरम मसाला आधी चम्मच लिया है। साथ ही में इसमें मिलाएंगे हम आधी से एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, तीखा अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। आधी चम्मच इसमें हल्दी पाउडर का मैंने ऐड किया है, साथ में अजवाइन जाएगी एक चौथाई चम्मच। और इसमें मिलाया हमने सिट्रिक एसिड, नींबू का सत, नींबू का फूल वन फोर्थ टीस्पून। साथ ही में एक चम्मच चीनी, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगी मसाले को, तो ये ज़रूर ऐड करिए। आधी चम्मच इसमें डाला है हमने पुदीने के पत्ते का पाउडर, सूखे हुए पुदीने के पत्ते का पाउडर। आधी चम्मच अमचूर पाउडर, इसकी जगह आधी चम्मच चाट मसाला ले सकते हैं। एक चम्मच कचरी पाउडर, जो कि बहुत ही अच्छी खटाई देता है। अगर ये ना हो तो आधी चम्मच अमचूर पाउडर की जगह एक चम्मच अमचूर पाउडर कर दीजिए। अब ये जो मसाला है हमने मोटा पीस लिया है मिक्सी के अंदर, दरदरा सा रखा है, एकदम फाइन पाउडर में आपको नहीं बनाना है। तो देखिए ये जो मसाला है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है कोफ्ते के अंदर, जोधपुरी कोफ्ते के अंदर। और इस मसाले को आप ज़्यादा बना के रख सकते हैं, जब भी कोफ्ते बनाने का मन करे बस एयरटाइट कंटेनर में से ये मसाला निकालिए और तुरंत कोफ्ते बना सकते हैं आप। चलिए कोफ्ते को अब हम कढ़ाई में पका लेते हैं। उसके लिए तीन बड़े चम्मच तेल लिया, उसमें मैंने आधी चम्मच राई डाल दी। राई को अच्छे से तड़कने दीजिए। उसके बाद आधी चम्मच आएगा इसके अंदर जीरा। जीरा और राई जब अच्छे से फूल जाएं तो उसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच लहसुन के। और लहसुन को ना बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, एकदम फाइन दरज के हमने लहसुन डाल दिया है। और दो।
मैंने इंच अदरक को कद्दूकस करके, करीब दो टेबलस्पून अदरक कद्दूकस करके ऐड किया है। दो प्याज को एकदम फाइनली चॉप करके हमने इसमें मिलाया है। अब प्याज को ना आपको बहुत ही हल्का सा भूनना है, एकदम ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। वन फोर्थ टीस्पून से आधी चम्मच तक आप इसमें हींग मिला सकते हैं। नमक अपने स्वाद अनुसार एक से डेढ़ चम्मच जितना भी आप प्रेफर करते हैं। शुरू में कम डालिए, टेस्ट कर लीजिए मसाले को, अगर कम लगे तो थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। देखिए प्याज हल्के से भून चुके हैं। उसके बाद एकदम बारीक कटी हुई मीठे नीम की पत्तियां डाली हैं, करीब 20 पत्तियां, 20 से 25 पत्तियों को बारीक काट के, और वन फोर्थ कप मैंने पुदीने को भी बारीक काट के इसमें इंक्लूड किया है। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और एक हरी मिर्ची को बारीक काट के डाला है, जो काफ़ी तीखी वाली हरी मिर्च है। देखिए मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा एक से आधा मिनट गैस पे भून लेंगे। मसाला तैयार है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ धनिया वन फोर्थ कप, और साथ में हमारे जो चार उबले हुए आलू थे जिसको हमने हाथ से फोड़ लिया था, वो आलू ऐड करके आलूओं को ना थोड़ा सा गैस पे भून लेंगे। जी हाँ, आलूओं को भूनने से ना उनका जो कच्चापन होता है वो निकल जाएगा और कोफ्ते का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो हमेशा जब भी कभी आलू को पहले भून लीजिए, उसके बाद उसमें आप ये सारा का सारा मसाला जो हमने बनाया है वो हम ऐड कर देंगे। तो इसी तरीके से आप घर में कोई सा भी अगर कोफ्ता बना रहे हैं तो बना के देखिए। और ये जो लहसुन के कोफ्ते हैं Jodhpur में बहुत पॉपुलर हैं। इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर मैंने और मिला लिया, क्योंकि मेरे पास कश्मीरी मिर्च थी जो कम तीखी थी, इसलिए तीखेपन को बढ़ाने के लिए मैंने मसाला थोड़ा सा और ऐड किया है। ये वाले कोफ्ते तीखे ही अच्छे लगते हैं, इसलिए अच्छे से चटपटा तेज़ मसालेदार आलू का मसाला बनाइए, उसके बाद आप इन कोफ्तों को बनाइए, बहुत टेस्टी लगेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से आलूओं को करीब पाँच मिनट गैस पे भून लिया है मसाले के साथ, और फिर इन आलूओं को प्लेट में निकाल के ना ठंडा होने देंगे, क्योंकि जब तक आलू ठंडे नहीं होंगे हम इसके कोफ्ते नहीं बनाएंगे। अब एक कप हमने बेसन का लिया है। बेसन के अंदर आधा कप के आसपास पानी मिला के गाढ़ा घोल बनाना है। देखिए इस तरीके से एकदम अच्छे से फेंट लीजिए पाँच मिनट के लिए बेसन के घोल को, जिससे कि देखिए वो फूल जाए अच्छे से, और इतना गाढ़ा रखना है। इसमें मिलाएंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक एक चम्मच, और साथ में जाएगा इसके अंदर अजवाइन आधी चम्मच के आसपास।
हींग जाएगा वन फोर्थ टीस्पून इसके अंदर और इसमें जाएगा बिल्कुल थोड़ा सा मिर्ची पाउडर करीब आधी चम्मच। बेकिंग पाउडर या सॉरी बेकिंग सोडा इसमें जाएगा one fourth teaspoon. Baking soda baking powder के कंपैरिजन में बेटर होता है। बेसन के घोल में अच्छे से फेंट लेंगे और देखिए बेसन का घोल इस तरीके से बिल्कुल परफेक्ट बाजार जैसा बेसन का घोल बनके तैयार है। कोफ्तों के लिए हमेशा घोल जो होता है थोड़ा सा गाढ़ा रखा जाता है इस तरीके से, तब जाके बहुत ही अच्छे फ्लफी से कोफ्ते बनते हैं। देखिए आलू के ना एकदम छोटे-छोटे कोफ्ते बना लेंगे, गोले बिल्कुल चीकू के आकार के। अब बहुत ज़्यादा बड़े गोले मत बनाइएगा, मैं आपको बता रही हूँ, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। बिल्कुल छोटे-छोटे कोफ्ते के गोले बनाइए, उसी के कोफ्ते अच्छे लगते हैं स्वाद में। सारे गोले बना लिए हैं। ये रेसिपी है आप सबके लिए, इसे नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बनाने में आसानी होगी। अब जो ये हमने गोले बनाए हैं इसको बैटर में डिप करेंगे, अच्छे से कोट कर लेंगे, चम्मच से, फोक से या फिर हाथ से, जैसे आपको कन्वीनियंट लगे। जब तेल अच्छे से मीडियम गर्म हो जाए उसके बाद सारे कोफ्ते तेल में डाल के हम तल लेंगे। तो देखिए बिल्कुल इसी तरीके से कोफ्ते हम तेल में तल लेंगे, करीब पाँच से छः एक बार में। अच्छे से लाल होने पर इनको हम तेल में से बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए कोफ्ते हमने सारे के सारे तल लिए हैं और कितने अच्छे से फूले हैं। बेसन का घोल अगर परफेक्ट बने तो कोफ्ते हमेशा परफेक्ट बनते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट कोफ्ते हैं, अंदर से आलू का मसाला बहुत टेस्टी बनाया, खोल के दिखाती हूँ मैं आपको। जो बैटर है, बेसन का घोल जो होता है वो एकदम सही बनना चाहिए कोफ्तों के लिए। अंदर का जो मसाला है अच्छा सा चटपटा मसाला बनाइए और आज ही इस रेसिपी को घर में ट्राई करिए। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके बता सकते हैं। घर में जब बनाएं तो मुझे ज़रूर से बताना कि ये आपको कैसे लगे। अब हम मूंग के मोगर की सब्ज़ी बनाएंगे जो कि Rajasthan Jodhpur में बहुत पॉपुलर है। इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है क्योंकि ये फुल ऑफ प्रोटीन है। दाल इसमें बहुत ज़्यादा खाने में आती है और जल्दी से बनके तैयार हो जाती है। सबसे पहले दाल को भिगाएंगे। हमने लिया एक कप येलो वाली मूंग की दाल, जिसे अच्छे से पानी से ना आपको वॉश करना है पहले। जब आप बहुत सारा पानी दाल में डालेंगे और चम्मच से हिलाएंगे तो आप नोटिस करेंगे सफ़ेद रंग का पानी निकलेगा। ये सफ़ेद रंग का पानी दाल की इसमें इम्प्योरिटीज़ हैं, केमिकल्स हैं, तो जब तक सफ़ेद पानी आपको दिखता है दाल में तब तक आपको दाल को धोना होता है। उसके बाद देखिए जब साफ़ पानी दिखने लग जाए तो दाल को करीब एक से दो घंटे आपको भिगाना है। ज़्यादा जल्दी है तो एक घंटे, और आपके पास इनफ टाइम है तो रात भर भी भिगो के रख सकते हैं और फटाफट ये दाल की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो देखिए मैंने दो घंटे भिगाया है और दो घंटे भिगाने के बाद देखिए दाल अच्छे से फूल के रेडी हो गई है।
और ये जो दाल है, जिस पानी में हम भिगोते हैं उस पानी को भी हम फेंक देंगे और फिर से दोबारा दाल को धोएंगे जिससे कि दाल जल्दी से ख़राब ना हो। तो देखिए दाल की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में दो टेबलस्पून घी या ऑयल ले सकते हैं। ऑयल जब तेज़ गर्म हो जाएगा तो उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। एक चम्मच जीरा डालने के बाद दो हमने चॉप करके सूखी हुई लाल मिर्चें भी डाल दी और चुटकी भर या वन फोर टीस्पून हमने इसमें हींग डाला है। हींग का स्वाद बहुत अच्छा आता है, मैं थोड़ा ज़्यादा ही डालना प्रेफर करती हूँ। अच्छे से देखिए हमने जीरे को, मिर्चियों को भून लिया। अब उसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर का डाला है। साथ में डाला आधी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये सारे मसाले डालने के बाद आधी चम्मच अमचूर पाउडर डाला है या फिर आप चाट मसाला आधी चम्मच अमचूर पाउडर की जगह डाल सकते हैं। देखिए अच्छे से मसालों को ना हल्की आंच पे भूनना है, जलाना बिल्कुल नहीं है। और भूनने के बाद ना जो हमारी दाल भीगी हुई दाल है, दाल ऐड करके अच्छे से ना दाल को मसालों के साथ भून लीजिए करीब एक मिनट तेज़ आंच पे। जब दाल भुन जाएगी तो इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। देखिए एक मिनट अच्छे से मसाले मिक्स कर लिए और दाल को भी भून लिया और इसमें डाला करीब करी पत्ते आठ चॉप करके, अदरक एक बड़ा चम्मच कद्दूकस करके और एक हरी मिर्ची बारीक काट के उसे भी मिक्स कर लिया दाल के साथ। अब ये जो दाल है देखिए इसे ज़्यादा पकाने की हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसमें आधा कप मैंने दही का डाल दिया है, ताज़ा दही आधा कप। दही के साथ देखिए मिक्स कर लीजिए अच्छे से। आप चाहें तो इसमें दही की जगह पर टमाटो प्यूरी भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। बहुत सारे तरीक़ों से आप इसे बना सकते हैं। मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूंगी आगे आने वाले टाइम में। बारीक कटा हुआ धनिया मुट्ठी भर डाल दिया है मैंने इसके अंदर और अच्छे से दाल के साथ देखिए मिक्स कर लीजिए। अब इसमें नमक डाल दिया मैंने करीब एक चम्मच के आसपास और नमक डालने के बाद भी दाल को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दही के साथ मुझे ये दाल बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपके पास दही नहीं है तो टमाटर में बनाइए, अगर टमाटर भी नहीं है तो खाली पानी के साथ और मसालों के साथ भी आप इसे खटाई, अमचूर की खटाई में बना सकते हैं। मैंने करीब आधा कप पानी डाल दिया है, गर्म पानी, और देखिए इसको आपको पकाना है बिल्कुल पानी सूखने तक, एकदम स्लो फ्लेम पर करीब सात से आठ मिनट। और ये रेसिपी है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे कि आपको घर में बनाने में आसानी हो। और देखिए दाल जो है बन के बिल्कुल रेडी है, इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, फटाफट ये दाल पक के रेडी हो जाती है बन के।
और देखिए बहुत टेस्टी लगती है, गजब टेस्टी लगती है। आप इसे रोटी के साथ, चपाती के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं। ये दाल की सब्ज़ी बनाने का बहुत ही आसान तरीका है जिसमें आप बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में दाल खा सकते हैं। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, घर में बनाएं तो मुझे ज़रूर बताना कि ये आपको कैसी लगी। अब हम लहसुन की चटनी बनाने वाले हैं जो पुलाव, पराठा, रोटी के साथ बहुत अमेजिंग लगती है। तो चलिए देखते हैं पूरी रेसिपी। लहसुन की चटनी बनाने के लिए हमने एक से दो ग्लास पानी लिया है। एक कढ़ाई में पानी को आपको गर्म करना है। आठ से नौ सूखी हुई लाल मिर्ची लेनी है। मैंने कम तीखी वाली ली है, आप कोई सी भी सूखी हुई मिर्चें ले सकते हैं। और मिर्चों को अच्छे से बॉईल करना है। आप ढक के बॉईल करिए मिर्चों को करीब सात से आठ मिनट, जिससे कि मिर्चें नरम हो जाएं। तो देखिए सात से आठ मिनट बाद हम जब मिर्च को चेक करेंगे अच्छे से नरम हो चुकी है। मिर्चों की डंठल और बीज जो है वो हम रिमूव कर देंगे। ये हमने लिए हैं आधा कप छिले हुए गार्लिक लहसुन। आप आधा कप, एक कप अपने हिसाब से ले सकते हैं। आधा कप लहसुन लेने के बाद अब मिक्सी के जार में हमने जो मिर्चियाँ उबाली थी उनकी डंठल और बीज रिमूव कर दिए। जब मिर्चियाँ बिल्कुल ठंडी हो जाएं उसके बाद हम इसे मिक्सी के जार में ऐड करेंगे और एक प्यूरी बनाएंगे। तो जो चटनी बना रहे हैं हम लहसुन की, उसके लिए हमने आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है, एक चम्मच नमक डाला है और अब इसका पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए ये अच्छा खासा थिक पेस्ट बन गया है लहसुन का और लाल मिर्ची का। अब कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच मैंने ऑयल के लिए हैं। ऑयल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और इसमें लिया एक सूखी लाल मिर्च को तोड़ के तड़के के लिए। साथ में हमने वन फोर टीस्पून अजवाइन का लिया है। अजवाइन से अच्छा रहता है, डाइजेशन इजी हो जाता है। तो देखिए जो हमने पेस्ट बनाया था वो ऑयल में डाल दिया है। अब इस पेस्ट को ना आपको पकाना है। उससे पहले एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून मैंने हींग का डाल दिया है। इन्हें मिक्स कर लेंगे। हींग और अजवाइन डाइजेशन में हेल्प करते हैं और एक चम्मच लाल मिर्ची जो है वो रंग और फ्लेवर दोनों देगी। तो देखिए आप चाहें तो मिर्ची अवॉइड कर सकते हैं। ये जो चटनी है इसमें मैंने पूरा एक नींबू का रस निचोड़ के डाल दिया। आप खटाई में आप चाहें तो कुछ लोग दही भी डालते हैं, टमाटर भी डालते हैं, इमली भी डालते हैं। तो लहसुन की चटनी में ना खटाई में आप चाहें तो कचरी पाउडर भी डाल सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब हमने करीब 10 मिनट के लिए चटनी को ढक के पकाया अच्छे से ऑयल रिलीज़ होने के लिए। कम से कम 10 मिनट आपको अच्छे से पकाना है, तब जाके ऑयल रिलीज़ होता है और चटनी जो है लहसुन की बनके तैयार होती है।
तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो घर में इस चटनी को ज़रूर बना के देखिए। और लहसुन की चटनी आपके हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, तो इसे ज़रूर बना के घर में ट्राई करिए। सब्जियों के साथ अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको मेरा ये छोटा सा प्रयास अच्छा लगा हो थाली के रूप में तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए, शेयर कीजिए, अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करिए और कौन सी थालियाँ आप देखना चाहते हैं मुझे बताइए। मैं जल्दी से जल्दी आपके साथ रेसिपी शेयर करती रहूँगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए क्योंकि आपके सपोर्ट से मुझे और मोटिवेशन मिलेगा और मैं ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपीज़ आप तक लेकर आ सकती हूँ। तो थैंक यू सो मच इस थाली को देखने के लिए। घर में ज़रूर बना के देखें।